दोस्तो नमस्कार कैसे हैं आप मुझे पूरा यगीन है कि आप स्वस्त होंगे सुरक्षित होंगे और ये मैं हमेशा बोलती हूँ कि स्वस्त रहे सुरक्षित रहे इससे बड़ी और कोई चीज नहीं आज की डेट में क्योंकि आपके परिवार को आपकी ज़रूरत है तो दबाईए और साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा कि आपको हमारे वीडियो कैसे लग रहे हैं और कोई आइडिया आपके पास है तो प्लीज शेयर कीजेगा क्योंकि इस वक्त हम एक कड़ी बनाकर चल रहे हैं कड़ी करोना को तोड़ने की है और साथ ही साथ बिजनस को जोडने की तो बताईएगा कोई बिजनस आइडिया आपके पास है जरूर उसके ऊपर भी हम वीडियो बनाएंगे तो आज हम आपकी सेहत की बात कर रहे हैं और बात करें हेल्थ सप्लेमेंट की तो देखिए किस तरह से आप हेल्थ सप्लेमेंट का बिजनस शु आप चीजों में शुद्धता कम और मिलावट जादा होती है। इसलिए जानकार हेल्थ सुप्लिमेंट लेने की बात कहते हैं। हेल्थ सप्लिमेंट के मांकेट हेल्थ सप्लिमेंट की बढ़ती मांग बता रही है कि अब ये आम आदमी के आवशकता बन गई है। ठीक उसी तरह जैसे हमारे लिए एक खाना जरूरी है, वैसे ही फिट और फाइन रहने के लिए health supplement लेना भी जरूरी है. Health supplement आपकी शुरीर में उन सारी चीजों की कमी को पूरा करती है, जो आपको खाने के जर्य नहीं मिल पाती. कैसे शुरू कर सकते हैं इसका वेपार? यह आप पर निर्भर करता है कि आप कौन सा बिजनस करना चाहते हैं. ओफलाइन या ओनलाइन? अगर फाइदे की नजर से देखा जाए, तो दोनों ही वेपार फाइदे मंद हैं. एक और जहां ओनलाइन वेपार में आप दुनिया भर को अपने सप्लिमेंट सेल कर सकते हैं, वहीं ओफलाइन वेपार में सिर्फ अपने क्षेत्र के लोगों को सुविधाएं दे सकते हैं. इसलिए आप दोनों में कोई भी वेपार करें, घाटे का सौधा नहीं है. कहां खोले हेल्थ सप्लिमेंट की शौप? देखिए. इस वेपार में आपको लोकेशन चुनने की जारूरत नहीं. जहां दवाई की दुकान खुल जाएगी, लोग वहां से लेने आ जाएंगे. वैसे अगर आप इसे किसी हॉस्पितल के पास, जिम सेंटर, कॉलेज, योग सेंटर या फिर डांस अकेडमी के आसपास खोलेंगे, तो जादा बेटर है. यहां आने वारे लोगों की संख्या जादा होगी. इसलिए हेल्थ सप्लिमेंट बिख जाएगा. मारकेट में बिजनस को कैसे सेल करें? कई लोग आधिकारिक प्रमान पत्र उठ पाने के बाद खुद के सप्लिमेंट बनाते हैं. वहें कुछ लोग फ्रेंचाइजी लेते हैं. यह आप पर निर्फर करता है कि आप इसमें से क्या चुनेंगे. पर इतना साफ है कि आप मारक का रूल है उसे बेचने के लिए आपको अपनी ओडियंस की जानकारी होनी चाहिए. जैसे के हैल सेप्लिमेंट बेचने के लिए आप फिटनेस सेंटर, योगा सेंटर, डांस अकेडमी और कॉलेज के लोगों को अपना फोकस कर सकते हैं. इन जगाओं पर सप्लिमेंट पहले से ही अपनी जगाब बना चुके होंगे. इसलिए ब्रैंडिंग के अविशक्ता नहीं रही. लाइसेंस बाजार में जातर 20-30 की उमर के लोग सप्लिमेंट का इस्तेमाल कर रहे हैं. इसलिए वो लगभग 3-5,000 रुपए तक महीना खर्च रहे हैं. इसलिए अगर उस उमर के लोगों पर फोकस करेंगे तो ज़्यादा फायदे में रहेंगे. हेल्थ सप्लिमेंट इस तरह की दवाई है जो कि शरी में विटामिन्स और प्रोटीन्स की कमे को पूरा करती है. ये दवाई लोग इंजक्शन या फिर पाउडर के रूप में लेते हैं. फेटनेस फ्री के बॉड़ी बनाने के मकसद से इसका अधिक प्योग करते हैं. इसक कि आज के दोर में कई सारे जानकार हेल्थ सप्लिमेंट को सही नहीं मानते, इसलिए इस विपार में आपको कई चैलिजिस फेस करने पड़ेंगे. आपको ग्राकों को ये समझाना पड़ेगा कि आप जो सप्लिमेंट बेच रहे हैं वो किसी भी हालत में नुकसान दायक नह हांगे. मल्टी विटामिन, मल्टी विटामिन जेक अच्छी गुनबता वाला मल्टी विटामिन स्पाने जाते हैं, जो कि हमारी हल्थ के लिए महत्तपून स्तोथ हैं. मचली का देल, मचली का देल, आविश्यक, ओमेगा 3, फैटी एसिट प्रदान करता है, जो सूजन को न की तरह एहम और अवश्चक है कौन लोग कर सकते हैं सप्लेमेंट का बिजनस अगर सीधा सीधा बोला जाए तो वेपार करना हर्ब किसी के बस की बात नहीं इसके लिए आपको मेडिकल और सप्लेमेंट की सारी जानकारी होनी चाहिए अगर बिना जानकारी के आपने सप्लेमे ना हो उससे शुरू ना करें बिजनस करने से पहले उससे जुड़ी जानकारी जुटा लें वेपार में किसी की देखा देखी ना करें कितनी आएगी लागत मार्केट की मां के हिसाब से देखा जाए तो इस वेपार में आपको लाब भी मिलेगा लेकिन उसे हासिल करने के लिए आपको पैसा लगाना पड़ेगा चोटा मोटा अंदाजा लगाया जाए तो इसमें लगबग 10 लाग हुपए की लागत आईगी सप्लीमेंट बेचने से पहले उसका निरिक्षन करें अगर आप मार्केट में प्रोड़क्ट की पहचान बराना चाहते हैं तो उसे बेच सप्लीमेंट खुद लेते हैं या फिर किसी को बेच रहे हैं बिजनस शुरू कर रहे हैं तो प्रीज एक बात जहन में जरूर ग्रहा को बता दीजिए और अपने भी जहन में रखिए या आप जब भी कंजूम करते हैं तो किसी हेल्थ एक्सपर्ट या फिर किसी अपने के हैं